भरदेश के मदप्रदेश सहीत खरगोंजीले में दीवाली का पर्व हरसोलास के साथ मनाया जाना है। कार्थिक महा में धंतेरस से प्रारंभोकर भायदूच तक या पर्व मनाया जाएगा। दीवाली के इस पर उपर खरिदारी का विशेश महत्वर रहता है। बतादे हैं कि दीवाली के एक दिन पहले धनतेरस मनाया जाता है इसी दिन सोना चांदी बरतन वाहन आदी सहीत जाडू खरिदने का विशेश महत्व रहता है और महालक्ष में पूजन के दिन इस जाडू की पूजा भी की जाती है तो चलिए आपको बताते हैं कि आकिर जाड क्या होती है क्या इसका महत्व है दिपावली परवा और भारदेश में धुमधाम से मनाई जाएगी पास दिन तक यह परवा चलने वाला कि चलता है कार्थी महिने की जो धनतेरस आती है उस दिन से परवा शुरू हता है और भाई दोश्त तक यह अनुवरत चलता रेता है इस परव पे विशेश रूप से धनतेरस के दिन से ही जो सुब नक्षत्र बताये गए हैं उस सुजण नक्षत्र में प्रथम जो वस्तु परिवार वाले खरिदते हैं बाजार से वह होती है जाडू सास्त्रों में बताया गए है कि यह लक्षीवर का रूप होता है साब सफ़ाई प्रिघर की इस्से अपन करते हैं तो उसको लक्षीवर का रूप प्रदान किया गए है वेद सास्त्र रुसार और खरकाओं का जो नियम होता है जाड़ू पहले लाई जाती है बजार से तो सरवपसम उसको कंकुति लग किया जाता है चावल पुरूली बांदी जाती है लाल दहगा बना जाता है पानी चिता जाता है पाइत्र करनकर करके उसके बाद में जहां पर आप लक्ष्पी पुजन करते हैं उस लक्षी पुजन के इस्थान पर जाड़ू को भी रखा जाता है पुजन के लिए जाडू विशेशकर से पुजन के इस्थान पे छोटी वाली होती है वो अपना आकार कम घिरती है इसलिए इस्थान के लिए वो छोटी जाडू विशेश रेटती है अगर नहीं मिले तब बड़ी जाडू कुप्योग भी कर सकते हो बजार सला करके पुजन का पाड़ करते होए लाल कलावा बांग करके मंत्रों से उसकी पुजा करे और पुजा पाड़ करके उसको परणाम करके लक्षव का सुरुख मान करके उससे अपने पेरों से दुर रखे तो उसका रूप दिया है अपन ने इसलिए उसे सम्मान से रखा जाए अगर आपन इस बात की ध्यान नहीं देते हैं कि जेसे तेसे आपने उसको रख दिया जहां भी रख दिया तो उसका एक दोस लगता है उस दोस में अपन परिशानियों में घीरते हैं वो आपने को मालूमी पड़ता है इन परिशानियों से बचने के लिए रखना ही चीए उसको आड़ा और छुपा के किसी की निजर न पड़े जब भी जरौत उसको उठालो और अपना काम कर लो काम हो गया उसको सोहलेस से जा रखना है उसका इस्थान जो निरहरत किया आपने वहां पर रख दीजिए दीपक पांडे लोकोलेटीन खरवों